मैं बोलता जाऊंगा, आपके अगर इन क्वेश्चंस में डाउट हैं तो आपको मैं बोल दूंगा मैंने वीडियो डाल दिया है तो आप देख लेंगे। एक इस क्वेश्चंस का वीडियो डल चुका है पहला, उसके बाद आ जाते हैं सर आगे। मैंने जितने इसका भी वीडियो ऑलरेडी मैं डाल चुका हूं और ऊपर क्वेश्चन नंबर भी गिवन है। मैं आगे बढ़ता जाता हूं, इसका वीडियो मैं contract में डाल चुका हूं, तो अगर आपको इस क्वेश्चंस को करने में दिक्कत आ रहा है आपके सामने जो है, तो आप वीडियोस की मदद से कर सकते हैं। इसका क्वेश्चंस का डल चुका है सर, इसका भी आंसर मैंने डाल दिया है, होमवर्क में दिया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी करा था, करके डाल दिया है, ये आपको देखना है, ठीक है। इसके बाद इस क्वेश्चन का भी आंसर डल चुका है। जितने रेड मार्क में करे हुए हैं ना मैंने अपने लिए किए, क्योंकि मैं इसके वीडियो ऑलरेडी रिकॉर्ड करके डाल चुका हूं मैं। इसका बाद ये क्वेश्चंस का मैंने नहीं डाला है। अब बताइए, अब मैं आगे बढ़ता हूं, किस किस का डाल दिया पहले वो दिखाऊं। इसका भी आंसर आपको डल चुका है। बड़ा से बड़ा क्वेश्चन, मुश्किल से मुश्किल क्वेश्चन के मैंने सॉल्यूशन प्रोवाइड किए हैं। लेकिन आपके लिए सबसे अच्छी बात बताऊं क्या है, आप पहले इसको सेल्फ करना, गलती कर लेना, अभी आपके पास थोड़ा टाइम है, गलती कर लो बेशक, गलत करने के बाद फिर एक बार आगे बढ़ जाना, वीडियो देख लोगे। इसका भी आंसर डल चुका है। नाउ इसका नहीं डला है, ये सेल्फ करिएगा, क्योंकि इसके जैसा बिल्कुल एग्जैक्ट सेम मैं डाल चुका हूं क्वेश्चन नंबर 24-25 के आ, मतलब है एक क्वेश्चन सेल्फ अगर नहीं होता, इसका भी आंसर मैंने नहीं डाला, लेकिन इसके जैसा मैंने कर दिया है। और आगे बढ़ जाते हैं, इनके आंसर्स मैंने नहीं डाले, कुछ करा दिए कुछ नहीं डाले। तो आ जाइए जिनके आंसर्स मैंने नहीं डाले हैं, तो मेरा तो मानना यह है कि आप सभी बच्चे अगर इतने सारे क्वेश्चंस जो मैं आंसर डाल चुका हूं कर लोगे तो मतलब ही नहीं होता कि क्वेश्चन रुक जाए। लेकिन फिर भी मैं आपकी तसल्ली के लिए मैं एक क्वेश्चन ये करने जा रहा हूं अभी आपके सामने, जिसमें दो साल का डेटा गिवन है, मैं आपके सामने करके दिखाऊंगा। ऑलरेडी हो चुका है, बहुत बच्चों ने मे भी ईमानदारी से देख के कर लिया हो, और बहुत बच्चों ने ऐसा भी हो सकता है कि अभी उसको देखा ही नहीं और ध्यान नहीं गया हो, या फिर पत समझ में नहीं आया कि करना कैसे, तो वो मैंने आपको आज बता दिया। तो हम आगे बढ़ जाते हैं सर। यानी सर आप जो बता रहे हैं कि जो इस वीडियो के अंदर डला हुआ है उन सभी को जिसके रेड मार्क डाले हुए मैंने नोट्स में, वो सारे के सारे हो चुके हैं। जी हाँ, हो चुके हैं। तो सर कौन से वाले रह गए? दूसरे वाले क्वेश्चंस रह गए हैं, जिसको कि मैं अब आपको टेक केयर करके बता दूंगा कि सर कौन कौन से क्वेश्चंस हैं जो हमें प्रैक्टिस के तौर पे करना चाहिए। तो आ जाइए सर, पहला क्वेश्चन हम लेंगे ये 7.11 फॉलोइंग रिलेटेड बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन 10 लाख रुपए, दो साल का डेटा गिवन है। तो दो साल का डेटा कैसे कैसे करना है, दो contract है एक contract है, अभी हम देख लेंगे। तो पहले मुझे बताइए, किसी बच्चे ने ईमानदारी से बताना, किसी बच्चे ने ये क्वेश्चन ट्राई किया और ट्राई किया तो कितने बच्चों का आंसर नहीं आया? आ, एक बार आप देखना आपकी किताब में कौन सा क्वेश्चन नंबर है ये। कितने बच्चों ने ट्राई किया और ट्राई किया और नहीं आए, जल्दी बता दीजिए फटाफट लाइव में। सर कॉर्पोरेट अकाउंट का नोटिफिकेशन नहीं आया। सर कॉस्ट अकाउंट की बुक का लिंक, बुक अभी मैंने पहले बोला था ले लो, अब आ नहीं रही बुक, फिर मैं एक बार आज पूछूंगा, आ गई हो तो मैं देख अभी देख ही लेते हैं बुक का लिंक, रुक जाओ।
बाकी नियर बाय शॉप से मिल जाए तो मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया है। ओहो, मैं भी दिखा दूंगा। मैंने आप सभी से एक क्वेश्चन पूछा कि सर आपने ये क्वेश्चन ईमानदारी से किया, टेन ईयर का भी अभी मैं बता दूंगा, सारा बता दूंगा, टेन ईयर का भी बता ही देता हूं, नहीं तो बच्चे ना पढ़ाने नहीं देंगे। अब देखो सबसे आसान तरीका मैं बता देता हूं, टेन ईयर अगर आप लेना चाहते हो तो नियर बाय शॉप से ले लो, अपनी आसपास के दुकान से ले लो, तो मैं ज्यादा बेहतर मानूंगा कि आप अपने हिसाब से देख के ले लोगे। और अगर दुकान पे नहीं मिल रहा, आप दूर रहते हो, आपके आसपास ऐसा कोई दुकान नहीं है, आप आउट ऑफ दिल्ली रहते हो, तो मैं आपके लिए बता देता हूं, आपको लिखना है Shivdas, Shivdas dot in, Shivdas dot in, ये आपका बुक यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। आपको यूनिवर्सिटी में जाना है या फिर आपको सर्च का ऑप्शन है, जो भी बुक चाहिए आप देख सकते हो। तो मैं अगर आपके यूनिवर्सिटी वाले में जाऊं तो यहाँ से आप इजीली सेलेक्ट कर सकते हो सर टेन ईयर कौन सा है, bcom सेमेस्टर फोर है, bcom सेमेस्टर थ्री है, जो भी टेन ईयर लेना है यहाँ से ऐड टू कार्ट करके आप कर सकते हो। लेकिन काफी सारे बच्चे यहाँ से भी परेशान हो रहे हैं, कैश ऑन डिलीवरी भी है और सारी डिटेल आपको गिवन है, लेकिन फिर भी आप अगर डाउट कर रहे हो, मैं आपको एक नंबर लिख देता हूं यहाँ पे, वो नंबर आप ध्यान से नोट कर लेना। आप बाकी बाद में वीडियो होगा, जो वहाँ के मेन से, आ, मैनेज स्टोर में सेल्स मैनेजर है, मैं उनका नंबर दे देता हूँ, उनसे आप डायरेक्टली बात करके बुक मंगवा सकते हो। क्या नाम है उनका, ग्रीस जी, ग्रीस, ये रहा, मैं नंबर लिख के हटा दूंगा, seven zero triple one four seven six three zero. समय टाइम है साहब, टाइम कब तक का दोगे सर इसमें? टाइम आपको इसमें मिलेगा दस से छह, क्योंकि ऑफिस आवर होता है, ऑफिस में फोन होता है इनका, तो इनसे दस से छह के बीच में आप कांटेक्ट करके और जो टेन ईयर के सवाल हैं आप इनसे पूछिए, ये बता देंगे, गाइड कर देंगे। ऑनलाइन वेबसाइट से भी बाय कर सकते हैं, इनको ये लिंक देंगे, इनके लिंक के थ्रू भी बाय किया जा सकता है। और आपके नज़दीकी दुकान अगर दिल्ली में हो या एनसीआर में हो तो नियर बाय शॉप पे सिंपल बोलना है शिवदास का टेन ईयर दे दो, आपको अवेलेबल हो जाएगा सर। बच्चे कह रहे हैं सर टेन ईयर की बुक के या कॉस्ट की बुक या दोनों में से कौन सी बेस्ट? दोनों ही दोनों लेना पड़ेगा। आप इसके अंदर दो कोई क्वेश्चन मार्क ही नहीं है कि आपको एक लेना है, दोनों दोनों ही लेना पड़ेगा। टेन ईयर जस्ट लाइक आपको प्रैक्टिस, जैसे आप ट्वेल्थ के अंदर टीएस ग्रेवाल कर रहे थे, सैंपल पेपर भी लिया था ना, तो सैंपल पेपर से क्या बेनिफिट मिला था आपको? बस एक प्रैक्टिस मोड मिला था। सेम ऐसे टेन ईयर से आपको एग्जाम वाले सारे क्वेश्चंस मिल जाते हैं। बुक से आपको नॉलेज गेन होती है, टेन ईयर से आपको एग्जाम के पेपर कैसे आते हैं ये पता चलता है। दोनों ही लेना है अगर आपको अच्छे नंबर चाहिए तो, ठीक है। चलिए सर इसको हटा दे नंबर को। सभी बच्चों ने होपफुली नोट कर लिया हो, नहीं करा होगा तो बाद में वीडियो देख के आप नोट कर सकते हो उसको। चलिए इसको हटा दिया।
सर अब एक आपके सामने क्वेश्चन है, ये बताइए कैसे करेंगे। बिल्कुल एक क्वेश्चन को आराम से देखते हैं फिर करते हैं। कहता है the following information related to the, आपके पास एक contract है, दैट इज आपका contract कितने का है, 10 लाख रुपए का contract है। कितने का contract है सर? 10 लाख रुपए का, जिसके अंदर आपको 2005 और 2006 का डेटा गिवन है सर। यानी ये contract चला फिर 2006 में चले गया। The value of plant at the end of 2005 and 6, यानी क्लोजिंग प्लांट का वैल्यू दोनों जगह का दे रखा है respectively. Prepare contract account, contractee account for 2 year 2005 and five and 2005 and 6 into consideration such profit transfer profit and loss, think proper. आपको जो नियम के हिसाब से लगता है उसको करिए आप। चलिए ठीक है सर, यानी सर यहाँ पे दो दो contract account बनाने पड़ेंगे, 2005 का अलग बनाना पड़ेगा, 2006 का अलग बनाना पड़ेगा। बिल्कुल सर बिल्कुल अलग अलग ही बनाना पड़ेगा, एक से बात नहीं बनने वाली। तो सर दो क्या बड़े बड़े बनाएँगे अकाउंट? नहीं सर, दो छोटे छोटे अकाउंट बना लेते हैं, एडजस्ट करेंगे, ज्यादा एंट्री है नहीं, ऊपर नीचे रहेगा तो मैं ज्यादा अच्छे से समझा पाऊँगा, फिर सामने दोनों चीजें दिखेगा। हाँ contractee account भले हम पीछे बना लें या साइड में कहीं इधर उधर एडजस्ट कर लेंगे। चलिए साहब, भाई आपको पढ़ता है डेट शीट, कई काफी बच्चे बोल रहे हैं सर इलेक्शन आ गई अब डेट तो चेंज हो जाएगी, पोस्टपोन्ड हो जाएगी। मैं आप सभी बच्चों को एक ही बात कहना चाहूँगा, डेट शीट तो आपकी आई ही नहीं है फाइनल, तो वैसे ही चेंज होनी थी टेंटेटिव, तो अब आपको इसमें टेंशन नहीं लेना। हाँ एक दो दिन का फर्क पड़ सकता है, 10-5 दिन का फर्क पड़ सकता है, ऐसा खुशी ना मनाए कि लगे कि अगले साल पेपर है, ये ना सोचें आप, ठीक है ना। कॉस्ट अकाउंट, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर इलेक्शन आ गया डेट शीट चेंज आ जाएगा, भाई 4-5 दिन हो जाएँगे चेंज, लेकिन कुछ बच्चे बहुत ज्यादा खुश हैं कि यार चलो अच्छा है डेट शीट टल जाएगा, तो भैया ऐसा तो हो नहीं सकता कि दिसंबर में पेपर होगा। आपका पेपर इसी मई से जून के बीच में पहले भी होना था, अब भी होना था। ज्यादा खुशी मनाने वालों का अगले साल पहुँच जाएगा, तो ज्यादा खुशी डेट शीट को लेके बिल्कुल भी किसी बच्चों को नहीं मनाना कि ये होगा वो होगा प्रोडिक्शन। हाँ जो बच्चे सीए के हैं उनका डेट शीट चेंज होगा, उसके डेट शीट पे मेजर एक महीने का इंपैक्ट आएगा। रीजन बीइंग क्योंकि वो सेंटर लेवल पे एग्जाम होता है और सर आपका जो एग्जाम होता है वो स्टेट लेवल पे है, तो इस वजह से आपके डेट शीट पे खासा प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। सर सारे देखने हैं या प्रोग्राम वालों के प्रोग्राम वाले, ऑनर्स वालों के ऑनर्स वाले? Doubt sir, sir 10 year solution दे दीजिए, कंटेंट में काफी डाउट है सर 10 ईयर में। मैंने 10 ईयर के सॉल्यूशन ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, मैं दिखाना चाहता हूँ, बस अभी क्वेश्चन करके दिखाऊँगा भाई, आप बार बार ना कमेंट में इधर उधर की बातें करके मेरे को भटकाते रहते हो। चलिए सर 2005 में आ जाते हैं। सबसे पहले क्या लिखें, टू मटेरियल, सर टू मटेरियल कितने का है? तीन लाख। टू मटेरियल के बाद direct wages, sir direct wages कितने का है सर? दो तीस। डायरेक्ट वेजेस के बाद है direct expense, sir direct expense कितना है सर? बाईस हजार। सिंपल सिंपल खर्चे हैं। इसके बाद work certified by W I P, तो sir work certified, sir work certified कितना है सर? आठ हजार। नो नो सर सात पचास। सर फिर work not certified, sir work uncertified या नॉट सर्टिफाइड कितना है सर? आठ हजार। इसके बाद सर क्या है? मटेरियल एट साइट, तो यहाँ पे आ जाएगा बाय क्लोजिंग। क्या क्या आ गया? मटेरियल। साहब मटेरियल कितना है ये बता दो, मटेरियल कितना है, कितना है मटेरियल? पांच हजार। मटेरियल के बाद फिर हमारा प्लांट एट साइड पहले से सात हजार था, सात हजार, और प्लांट आपका इशूड है चौदह हजार, तो यहीं पे आएगा टू प्लांट। समझे आप? चौदह हजार का प्लांट और क्लोजिंग प्लांट इधर, तो ऑटोमेटिक सात हजार का डेप लग गया। कैश रिसीव छह लाख रुपए, वो तो फॉर्मूले का पार्ट होता है। कभी भी क्या contract account में आपने देखा है कैश अकाउंट आता है? नहीं आता, वर्क सर्टिफाइड और अनसर्टिफाइड आता है। तो यहां से भैया फटाफट से सात लाख, फटाफट से प्रॉफिट बता दो मुझे। सेवन फिफ्टी एट, पांच हजार, सात हजार, सेवन सेवेंटी। जल्दी जल्दी बताओ सरप्लस क्या आ रहा है, जल्दी बताओ सरप्लस क्या आ रहा है। माइनस तीन लाख, सर दो लाख चार हजार। क्या मैं सही हूं? दो लाख चार हजार सरप्लस, बताइए फटाफट, क्या दो लाख चार हजार आ रहा है सरप्लस?
जी हाँ सर, सही बोल रहे हो, 204 ही आ रहा है, ठीक है, ओके, यही आ रहा है। अब इस सरप्लस को क्या करते हैं, कोई बताएगा? याद आ रहा है आपको? इस सरप्लस को दो हिस्से में बांट देते हैं, कुछ कुछ याद आ रहा होगा। जी सर बिल्कुल याद तो है, दो हिस्से में बांटते हैं, बाय साइड में लिख देते हैं बाय सरप्लस 2,04,000, और 2 में आ जाता है हमारा सर सीपीएल, और सर 2 में आ जाता है wip reserve. ये एक तरीके से wip reserve होता है, इतना पैसा बैड डेट्स हो सकता है ये मानते हैं हम, एक तरीके से बैड डेट्स है ये, एक तरीके से समझिएगा। अब सर कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, तो वर्क सर्टिफाइड बताओ तभी तो बताएंगे। तो सर वर्क सर्टिफाइड होगा 10 लाख का contract में आप 7.5 लाख रुपए का काम कर चुके हो, ध्यान देना 10 लाख के contract में कितना कर चुके हो, 7.5 लाख रुपए का काम कर चुके हो, तो यानी आपका काम कंप्लीट हो गया 75%। कैसे हुआ सर, कैसे हुआ 75%, वो भी बता देते हैं। यानी आपका 7.5 लाख डिवाइडेड बाय 10 लाख इंटू में 100, तो यानी सर 75%। अब बताइए 75% में कौन सा फॉर्मूला, कौन सा नियम, कौन सा कानून लगेगा? तो सर 75 वाले में सीपीएल निकालोगे आप, टू बाई थ्री इंटू में सरप्लस इंटू में cash receive divided by work certified. तो टू बाई थ्री फॉर्मूले का पार्ट है, 2,04,000, कैश रिसीव 6 लाख, वर्क सर्टिफाइड 750। तो बताइए सीपीएल में कितना आ गया सर? सीपीएल में, सीपीएल में आ गया 108800। सर 108800, 2,04,000, 108800, तो 95,200। चलिए यहां तक सभी स्टूडेंट को क्लियर है तो बता दीजिए हाँ या ना, फिर मैं आगे बढ़ जाऊं। यहां तक सभी बच्चों को बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, एक भी पॉइंट में डाउट नहीं होना चाहिए कि सर ये कैसे लगाया। हाँ, जो बच्चे अभी ज्वाइन होंगे या फिर डायरेक्ट इसी क्लास से कंटिन्यू कर रहे होंगे उनको दिक्कत आएगी, उनको पहले पुरानी क्लास देखनी पड़ेगी। सर क्लियर है? सर इनडायरेक्ट एक्सपेंस नहीं लेना, इनडायरेक्ट एक्सपेंस लिया नहीं है क्या मैंने? ओहो सब लेना था भाई, गड़बड़ कर दिया। इनडायरेक्ट एक्सपेंस कितना है देखो, एक बच्चे ने याद दिलाया, आपको बताना चाहिए था, इनडायरेक्ट एक्सपेंस लेना पड़ेगा, अब सब कुछ गड़बड़। टू इनडायरेक्ट एक्सपेंस, कोई बात नहीं, थोड़ी मेहनत बढ़ गई। और ये गड़बड़ आपको हमेशा याद दिलाएगा कि इनडायरेक्ट एक्सपेंस लेते हैं। आप सभी ऑफलाइन वालों को भी देखना चाहिए था। कितने हैं अब बताओ, टू सरप्लस क्या है? दो लाख चार हजार में से छह हजार और माइनस करो ना, वन नाइन्टी एट, ठीक है, वन नाइन्टी एट बस यहाँ पुट करना है। तो भाई साहब ये क्या आएगा, One zero five six double zero, one zero five six double zero, one ninety eight, one ninety eight minus ninety two four hundred. जी चलिए, अब मेरे हिसाब से सभी बच्चों को क्लियर हो गया होगा। जो अब मैं भूल गया था वो आपने बता दिया, मैंने लिख भी दिया। अब मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ। मैं अपना एक मकान बना रहा हूँ, उसके बारे में बताओ मुझे आप। मैं एक अपना मकान बना रहा हूँ, बिल्कुल मकान बना रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। और मैंने डिसाइड किया है कि मैं एक दो मंजिला यानी दो फ्लोर का मकान बनाने वाला हूं। दो फ्लोर होंगे मेरे मकान में, ठीक है। इमेजिन करिए मेरा मकान दो फ्लोर का होगा। अभी मैंने, और दो फ्लोर दोनों बराबर बराबर होगा। मैंने इतना ही काम हुआ, काम होने का मतलब कि इस साइड दीवार, इस साइड दीवार, नीचे नींव वीव हो गया, ऊपर अभी लेंटर यानी छत नहीं डला है। मैंने आर्किटेक्ट से पूछा, आर्किटेक्ट भैया बताओ कितना काम कंप्लीट हुआ है, मुझे पैसे देने हैं। कौन पूछ रहा है सर? मैं पूछ रहा हूँ, मैं मालिक पूछ रहा हूँ। और जो मेरा काम कर रहा है वो कौन है सर? कॉन्ट्रैक्टर है। और किसको पैसा देना है सर? कॉन्ट्रैक्टर को पैसा देना है। और मैं कौन हूँ सर? कॉन्ट्रैक्टी हूँ। और ये कौन है सर? आर्किटेक्ट है। मैंने आर्किटेक्ट वाले को बोला कि भैया बताओ कितना काम कंप्लीट हुआ। इन्होंने बोला जी आपका अभी काम जो है वो तीस परसेंट कंप्लीट हुआ। मैंने कहा ओके, तीस परसेंट काम कंप्लीट हो गया, चलो भाई साहब तीस परसेंट काम कंप्लीट डन। अब तीस परसेंट जैसे ही काम कंप्लीट हुआ, एक और मंजिल मुझे बनाना है, मेरा काम चल रहा है, मेरा काम चल रहा है। अब मैंने contract जो इसको दिया था, थोड़ी बीच में इंटरप्ट कर रहा हूं आपको, contract मैंने दिया था पांच लाख का, तो मुझे बताओ तीस परसेंट कंप्लीट हो गया तो इसे कितना पैसा मैं दूं? तो सर बोलोगे सर तीस परसेंट कंप्लीट हो गया तो इसको दे दो ना डेढ़ लाख रुपए दे दो तीस परसेंट। मैंने बोला चलो इसको डेढ़ लाख रुपए दिए। और <clears throat> इस डेढ़ लाख को क्या बोला जाएगा सर? इस डेढ़ लाख को बोला जाएगा, क्या बोला जाएगा? डेढ़ लाख को क्या मैंने लिखा है? वर्क सर्टिफाइड। क्या लिखा है मैंने? Work certified. Sir work certified हो गया आपका डेढ़ लाख, ओके। अगली बार फिर से मैंने बुलाया, अगली बार फिर से मैंने बुलाया कि भैया बताओ अब मेरा मकान अभी और भी काम चल रहा है, काम चल रहा है, काम चल ही रहा है अभी, मुझे एक बार जल्दी से फटाफट ये बता दो कि भैया मेरा मकान का काम कितना कंप्लीट हुआ। अब फिर से आर्किटेक्ट आया और आर्किटेक्ट आके बोलता है कि भाई साहब काम तो बड़ी तेजी से खींच रहा है आपका, तो ये जो काम कंप्लीट हो गया आपका दूसरे साल में, वो आपका अब अस्सी परसेंट तो हो गया, बस लेंटर डलना है, काम खत्म, घर में जाना है आपको, यानी अस्सी परसेंट काम करने को बोल दिया उसने। अब बताइए, मैं आप सभी से एक्सपेक्टेशन कर रहा हूं जवाब दोगे। मेरा contract कितना था? पांच लाख। अब मैं सेकंड ईयर में आ चुका हूं, सेकंड ईयर में आ चुका हूं, मुझे जवाब दो, मैं कॉन्ट्रैक्टर को, ये कॉन्ट्रैक्टर को कितने पैसे मैं दूं? मुझे जवाब दीजिए, मैं कॉन्ट्रैक्टर को कितने पैसे दूं? मैं कोई पैसे नहीं रखता, जितना सर्टिफाइड मैं दे देता हूं। तो बताइए मैं कॉन्ट्रैक्टर को कितने पैसे दूं? एक बच्चा बोलता है अमन कि सर दो लाख अस्सी हजार दे दो आप। बताइए कॉन्ट्रैक्टर को कितना दूं मैं? पांच लाख रुपए का काम था और कॉन्ट्रैक्टर बोलता है अस्सी परसेंट काम हो चुका है, तो बताओ कॉन्ट्रैक्टर को कितने पैसे देने हैं? आजरा ने कहा सर चार लाख रुपए दो। को, आ, कोमल ने भी कहा कि सर चार लाख दो। रोहित करता है नहीं सर नहीं, दो लाख पचास हजार दो। और बताइए फटाफट कौन बच्चे बता रहे हैं, फटाफट बताइए। सुप्रिया कहती है सर चार लाख रुपए दे दो, तो ढाई लाख दे दो सर, एक पचहत्तर दे दो। हर बच्चे कंफ्यूज, हर बच्चों का अपना अलग अलग ओपिनियन, अलग अलग जमान जवाब है कि क्या करना है नहीं करना है पता नहीं। अब मैं थोड़ा सा अपना एक दिमाग लगाता हूं, मैं जो मैंने टेंथ क्लास में मैथ्स पढ़ा था वही दिमाग लगा लेते हैं। सर मैं डेढ़ लाख रुपए तो पूरा contract, मैंने पूरा contract, पूरा का पूरा contract जी पांच लाख का था। ओके, पूरा contract कितने का था? पांच लाख का था। पांच लाख में से ईयर वन है, ईयर टू है। ईयर वन में मैंने कितना दे दिया साहब? ईयर वन में कितना दे दिया? साढ़े डेढ़ लाख तो दे ही दिया मैंने, डेढ़ लाख तो दे ही दिया। तो साहब मेरे ऊपर तो कर्जा ही कितना बचा देना, अगर वो हंड्रेड परसेंट भी काम कर देता है तब तो मैं अभी साढ़े तीन ही दूंगा ना लाइबल। तो जिस बच्चे ने चार लाख जवाब दिया वो तो गलत ही हो गया, जिस बच्चे ने चार लाख जवाब दिया है वो तो गलत ही हो गया। मैं तो कितना दूंगा सर? मैं साढ़े तीन दूंगा, लेकिन साढ़े तीन थोड़ी ना दे दूंगा। अस्सी परसेंट काम कंप्लीट हुआ है, अस्सी परसेंट यानी चार लाख रुपए का काम कंप्लीट हो गया है, जिसमें से हम डेढ़ लाख दे चुके हैं। तो इसका मतलब चार लाख का कंप्लीट हो चुका है, जिसमें से हम डेढ़ लाख तो दे ही चुके हैं। तो सर चार लाख में से अगर मैंने वन पॉइंट फाइव लाख दे दिया है तो सर ढाई लाख और दे दो इसको, ढाई लाख और दे दो, यानी अब आपको एक लाख लेना होगा। अब मैं सिंपल सी कहानी जानना चाहता हूं, पहले साल work certified is a like a sales, पहले साल आपकी सेल कितनी थी? पहले साल आपकी सेल कितनी थी? तो जवाब है सर पहले साल हमारी सेल थी सर मात्र डेढ़ लाख रुपए। दूसरे साल कितनी सेल थी सर? दूसरे साल कितनी सेल थी आपकी? ढाई लाख रुपए था। तो सही जवाब जिस बच्चे ने दिया ढाई लाख उसका सही जवाब है, और जो बच्चे दे रहे थे चार लाख या दो लाख अस्सी हजार या एक पिछहत्तर, उनका गलत जवाब हो गया। पहले बताओ ये चीजें समझ में आई या नहीं आई, तो फिर मैं एक और बात आपको बताने वाला हूं। ये बात समझ में आया या नहीं आया कि कैसे ढाई लाख मैंने निकाला है यहाँ पे? हर बच्चे को ये बात समझ में आ गया? बता दीजिए, एकदम फटाफट से जवाब दे दीजिए, जल्दी जल्दी जवाब दे दीजिए। सर एक बार रिपीट कर दो, यानी बच्चे कह रहे हैं सर एक बार रिपीट कर दो, कुछ कहानी समझ में नहीं आई आपके घर की, घर बना कैसे और कैसे क्या क्या कर रहे हो समझ में नहीं आया। चलो बनाते हैं, दोबारा घर बना लेते हैं, फिर एक बार और घर बना लिया जाए, जब तक कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आएगा तो आगे बढ़ने का कोई फायदा है नहीं। <laughs> अब ध्यान से देखना, इधर उधर बिल्कुल भी दिमाग नहीं लगाना, मैं अपना घर बना रहा हूं। पहले मैं अपने कुछ करेक्टर यहां पे डिसाइड कर लेता हूं। कौन हो भाई साहब? ये भाई साहब है, ये मैं हूं, यानी कॉन्ट्रैक्टी। और सर ये कौन है? एक और बना लेते हैं, ये है सर कॉन्ट्रैक्टर।
चलिए साहब, आपके सामने दो तरीके के इंसान दिख रहे हैं, एक मकान बनाने वाला और बनवाने वाला और ये मकान बनाने वाला, दो तरीके के इंसान आपको सामने दिख रहे हैं। अब हम दोनों की बातचीत हुई, मैंने बोला मैंने बोला इससे कि भाई मेरा मकान बना दे, तो इसने बोला ठीक है डन बना दूंगा, और डिसाइड हो गया दो मंजिला मकान बनाना है, दो फ्लोर का मकान बनाना है। और कॉन्ट्रैक्टर ने बोला भैया मैं लूंगा तुमसे पांच लाख रुपए और तुम्हारे दो मंजिला मकान मैं बना के दे दूंगा। मैंने बोला ओके, तो क्या मैं इसको अभी पांच लाख दूंगा या काम होते होते दूंगा? सिंपल सी बात है भैया, अभी पांच लाख दूंगा तो फिर ये तो भाग जाएगा, तो मैं इसको धीरे धीरे पैसे दूंगा और धीरे धीरे मैं किसी से राह, मतलब मैं ये सोचूंगा दिमाग में कि कितना काम कंप्लीट किया उसके अकॉर्डिंग दूंगा। तो फटाफट मैंने इतना काम किया सर, एक फ्लोर मेरा बनने वाला है, अभी लेंटर नहीं डला है, मैं सेम एग्जांपल रिपीट कर देता हूं, ये लो इतना काम। अब भैया कौन बताएगा मुझे मेरा काम कंप्लीट कितना हुआ, कौन बताएगा कि सर इसको इतने पैसे दे दो, ये तो बड़ी समस्या है। तो मैंने बुलाया एक और व्यक्ति को जो कौन था, इस मकान के बारे में बहुत ज्यादा नॉलेज रखता है, दैट इज आर्किटेक्ट. आर्किटेक्ट है सर, ये आर्किटेक्ट आया। मैंने इससे पूछा कि भाई मेरे तू मुझे ये बता दे कितना काम कंप्लीट हुआ। इसने बोला अभी बताते हैं। इसने सारा हिसाब किताब गणित लगाया और बोला साहब आपका सिर्फ तीस परसेंट काम कंप्लीट हुआ है और इतने ही आप, अब आप समझ लीजिए क्या करना है। मैंने कॉन्ट्रैक्टर को बोला देख भाई तेरी मेरी डील थी पांच लाख की और तूने काम कंप्लीट करा तीस परसेंट, कायदे से तेरे डेढ़ लाख रुपए बनते हैं और ये डेढ़ लाख रुपए ले और तू अपना काम चालू रख। एक साल बीत गया, एक साल बीत गया, फिर से इसने लेंटर डाला, फर्स्ट ईयर बीत चुका है, फिर से दो फ्लोर का वचन दिया था, दो फ्लोर तो यानी एक फ्लोर और बनाना है। चलो सर अब लेंटर नहीं डाला, इतना काम हो चुका है। दूसरे साल आ चुके हैं, दूसरे साल मैंने बोला कि भाई आर्किटेक्ट भाई तू फिर से बता दे कितना काम कंप्लीट हुआ है, ये अब सेकंड ईयर का बताइयो। अब सेकंड ईयर का इसने देखा और बोला भाई भाई साहब आपका तो लगभग लगभग अस्सी परसेंट काम कंप्लीट हो चुका है। तो अब ध्यान देना, जो आर्किटेक्ट बताता है वो पूरे में से हंड्रेड परसेंट में से काउंट बताता है। पहले कितना बताया थर्टी, अब जो एटी बताया है तो थर्टी के बाद एटी नहीं बताया, उसने पूरे का एटी बताया है। तो इसका मतलब सर अब उसने बोला अस्सी परसेंट काम कंप्लीट हो चुका है। नाउ अगर अस्सी परसेंट सर कंप्लीट हो चुका है तो क्या मैं उसे चार लाख रुपए दे दूं? नहीं जी नहीं, डेढ़ तो पहले दे चुके हैं। तो मैं कहूंगा यानी भाई टोटल काम तेरा चार लाख का कंप्लीट हो गया था, टोटल काम तेरा चार लाख का कंप्लीट हो चुका था, वन पॉइंट फाइव लाख दे चुके हैं, तो और तुझे कितना देंगे सर? ढाई लाख रुपए और देंगे, यानी ढाई लाख रुपए हम आपको और दे देंगे। तो इस तरीके से मैंने बताया था कि ढाई लाख रुपए सेकंड ईयर में उसको दिए जाएंगे जो कि देने हैं। इतनी सी बात समझ में आ गई हो तो आप मुझे बताइए, आगे बढ़ जाएंगे, नहीं तो फिर।
समझ में आ गई इतनी सी बात? यानी जो चार लाख रुपए की सेल है वो एक साल की सेल नहीं है, चार लाख रुपए जो 80 परसेंट निकला है वो दो साल की सेल है सर, दो साल की सेल है, यानी पहले और दूसरे को मिला करके। समझ में आई बात आपको? चलिए सर ये बात समझ में आ गई है, सभी बच्चे बोल रहे हैं सर आ गया आ गया, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं सर, अब क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। यानी सर ये जो पहला साल था 2005 जो भी था, इसमें जो हमें ये सेल्स दिख रहा है, ये डिजिट सेल्स दिख रहा है, ये इस साल का है। तो 2005 के अंदर इसने बोला कि भैया आपका जो वर्क सर्टिफाइड है वो कितना होगा, अभी चर्चा करेंगे, पहले मैं थोड़ी सी डिजिट डाल लूं ताकि आपको देखने में अच्छा लगे। क्या क्या है बता दो। टू मटेरियल है, थोड़ा इसको नीचे कर देते हैं, हम बुक वाले स्टाइल से ही करते हैं। टू मटेरियल है, टू मटेरियल है, कितना मटेरियल है बताओ, सेकंड वाले का बनाना 80, और क्या क्या है, डायरेक्ट वेजेस एक लाख साहब एक लाख पांच हजार, और क्या है डायरेक्ट एक्सपेंस, कुछ भूलना नहीं है, एक लाख डायरेक्ट एक्सपेंस, इसके बाद कितने कितने फोर्टीन हंड्रेड, और वर्क सर्टिफाइड, वर्क सर्टिफाइड कितना है, बाय वर्क सर्टिफाइड कितने पोस्ट के दस लाख, दस लाख का तो contract ही है, तो अब वर्क सर्टिफाइड नहीं लिखो, अब contract price लिखो यहां पे दस लाख, ठीक है। यानी इसका मतलब सर मुझे दस लाख मिलेंगे और इसका मतलब सर मुझे फाइव सेवन फिफ्टी एट मिलेंगे, ठीक है। अभी मैं और भी क्लोजिंग डाल दूं, क्लोजिंग बताइए क्या है, क्लोजिंग दे रखा है सर। प्लांट इशू कितने का किया हुआ है, प्लांट इशू किया हुआ है सर दो हजार, टू प्लांट कितने का है सर दो हजार। अब ध्यान दीजिएगा सर दो हजार तो ये प्लांट है, पुराना प्लांट फेंक थोड़ी देंगे हम, पुराना प्लांट यूज होगा कि नहीं होगा, पुराना प्लांट भी लिखो कितने का, तो टोटल कितने हो गए बताओ। और एडजस्टमेंट में कहता है कि हमारा प्लांट का क्लोजिंग बैलेंस कितना बचा हुआ है, पांच। समझना इस बात को सर। ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक कितने हैं, क्लोजिंग स्टॉक यानी यहां पे कहता है मटेरियल एट साइट कितने हैं, सात हजार। सर जो ये वाला क्लोजिंग मटेरियल था ये खत्म, क्या यूज होगा कि नहीं होगा, पहले ईमानदारी से बताओ, होगा ही नहीं होगा ये मटेरियल? होगा सर, तो इधर लेके आओ ना, तो सबसे पहले सर दो साल के जब contract account होते हैं तो पंगा तो सबसे पहले जो पिछले साल का क्लोजिंग होता है वो सारा डेटा अगले साल भी ट्रांसफर हो जाता है, क्योंकि उसका इस्तेमाल होगा। जैसे कि आप नॉर्मली कभी किया करते थे एनपीओ के अंदर, या फिर आपने फाइनल अकाउंट जब भी किया होगा तो पुराना डेटा अगले साल हम कैरी फॉरवर्ड कर देते हैं। यहाँ तक समझ में आया? ओके सर, अब मुझे बताना कॉन्ट्रैक्टरी, आप सब अपने आप को मालिक समझो, आप सोचो, आपने बोला कि भैया इसकी contract, टोटल contract price कितने का है, ये टोटल contract कितने का है टोटल, तो साहब ये टोटल contract है एक दो तीन चार पांच, एक जीरो और कितने का है, यानी मेरे पास दस आना चाहिए। यहां पे सेल कितना माना है 758, और यहां पे सेल कितना माना है दस। तो ऐसे तो कॉन्ट्रैक्टी की मौज हो गई। पहले बोल रहा है 758 मिल चुके हैं, फिर वो बोल रहा है अब यहाँ पे 10 मिलेंगे, तो ऐसे तो सत्रह फिफ्ट, सेवनटीन फिफ्टी एट का हो जाएगा ना contract. तो यहाँ पे हमें तो सेल कितना दिखाना है, जितना इस साल का सेल्स है। ये सेल तो भैया टोटल है, अगर मैं 2000 जितने भी आगे बढ़ते जाऊंगा और जो वर्क सर्टिफाइड दूंगा मैं वो टोटल वर्क सर्टिफाइड दूंगा। तो भैया यहाँ पे मुझे क्या करना चाहिए, पुराने वाला माइनस करना चाहिए। तो पुराने वाले माइनस करने का पता है क्या तरीका है, सिंपल इसको इधर उठा के लिख दो, to work W I P, to W I P कितने, seven fifty eight, seven fifty eight. तो ऑटोमेटिकली देखो इधर कितना आ गया। क्या अब मैं दस लाख रुपए सेल मान रहा हूं? जवाब है सर नहीं सर, अब आप दस लाख रुपए सेल नहीं मान रहे हो, क्योंकि दस लाख रुपए आपके पास आने थे जिसमें से सेवन फिफ्टी एट माइनस कर दोगे तो सेल नेट आ गया। लेकिन सर आप एक बात बताओ, इसका मतलब क्या है, ये मेरा बैड डेट्स होगा, ये मुझे नहीं मिलेगा, यही है ना इसका मतलब। ये मेरा क्या हो सकता है, बैड डेट्स हो सकता है। तो इसमें से मुझे अगर बैड डेट्स होगा तो बैड डेट्स को तो कम करना चाहिए हमें सेल में से। डेटर एक तरीके से क्या है, सेल है सर, और सेल का मतलब मान लो डेटर है, तो मुझे डेटर में से बैड डेट्स को क्या करना चाहिए, घटा देना चाहिए। तो मेरा ये भी डब्ल्यू आई पी यहीं आ जाएगा, to W I P, to W I P कितने रुपए सर, नाइन्टी टू फोर हंड्रेड, यानी ये टोटल हो जाएगा जाके, ये टोटल हो जाएगा सेवन फिफ्टी एट था, नाइन्टी टू फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड, आठ पचास। मैं इसको दो तरीके से बताना चाहूंगा, पहले बताओ यहां तक समझ में आया? सर प्लांट में कैलकुलेशन गलत कर दिया, सात लाख प्लस बीस हजार आपने नौ लाख दिखा दिया। ओके, क्या बात कर रहे हैं बच्चे, ओहो सात हजार। देखो ऑनलाइन वाले बच्चे कितने एक्टिव हैं। चलो ठीक है, अब बताओ यहां तक समझ में आया? जितना मैंने बताया इतना आपको समझ में आया कि गया? जल्दी जल्दी बताइए। क्लियर है सर? सर प्लांट पांच लाख है, पांच लाख है प्लांट, हजार ही तो है ऊपर, नहीं हजार ही है भाई, हजार ही, हजार ही है, पांच लाख नहीं है। सर टेन ईयर के सॉल्यूशन दीजिए। ए यार अभी क्या बात चल रहा है, आप टेन ईयर के सॉल्यूशन मांग रहे हो। चलिए अब समझिएगा, अगर आप मान लो दूसरे तरीके से सोचो, सिंपल अकाउंट्स के फॉर्मेट में सोचो, तो मान लो मेरा यहाँ पे सेल कितना था भैया दस लाख, हमें इस साल का सेल दिखाना है, माइनस कर देंगे सेवन फिफ्टी एट, यही करते हैं। और फिर हम क्या करते हैं, कोई बैड डेट से तो वो भी माइनस कर देते, दैट इज हमारा कितना है नाइन्टी टू फोर हंड्रेड। तो इधर बाकी बचा हुआ सेल आप दिखा देते। अब भी तो यही है, दस लाख में से ये दोनों माइनस ही तो हुआ है एक तरीके से अपोजिट में लिख के, ठीक है। अब आपका जो प्रॉफिट आएगा उस प्रॉफिट के अंदर कोई रूल नहीं लगेगा जनरली। क्यों नहीं लगेगा सर कोई रूल? क्योंकि सारा का सारा contract खत्म ही हो गया है, सब सीपीएल में उठा कर डाल दो, ठीक है, सारा का सारा सीपीएल में उठा कर डाल दो, क्योंकि काम कितने परसेंट contract कंप्लीट हो गया हंड्रेड, तो मान के चलो सारा सीपीएल में चले जाएगा। रूल लगाना भी चाहो तो मैंने बताया था नाइन्टी से अबव का रूल, वो रूल लगा सकते हो। ऑल्दो कैश कितना मिला है तो देखो पूरे पैसे मिल गए दस लाख, मैं रूल लगा के भी दिखा दूंगा और अभी भी दिखा भी दूंगा। चलिए साहब ये कितने हो गए दस लाख, आ, ये पांच लाख, ओके बच्चे ये कह रहे थे पांच लाख लिख दिया है, पांच हजार है भाई, ये दस लाख बारह हजार, दस लाख सर लॉस भी हो सकता है और प्रॉफिट भी हो सकता है। जल्दी जल्दी देखिए माइनस में, ओहो लॉस आ गया ये तो, तो वो घट के तो साथ ही बचाना, यही तो आएगा ये। भाई साहब नुकसान हो गया, ये एक लाख पांच हजार था, दस पांच सौ था, आपके ऊपर भरोसा नहीं है, एक बार देख लेते हैं, एक पांच, चलो ठीक है, घाटे में चला गया contract तो। अब जब घाटे में चले जाए तो काहे का फॉर्मूला, काहे का नियम, अब तो सब डूबी गया हमारा।
One zero six four eight double zero, six four eight double zero by loss, कोई नियम कानून नहीं चलेगा। सर बावन हजार आठ सौ का लॉस, क्वेश्चन खत्म। सर अगर प्रॉफिट होता तो, प्रॉफिट होता तो फॉर्मूला लगा लेते सर। क्या था फॉर्मूला आपका? Surplus one by three, one by two नहीं, वर्क कैश रिसीव डिवाइडेड और वर्क सर्टिफाइड लगा देते। अब नुकसान हो गया। ये पूरा क्वेश्चन हमने कर दिया और अभी सिर्फ हमने एक पार्ट किया है, दैट इज क्या सर, क्या किया है, क्या किया है सर? हमने किया है contract account. इसके बाद मैं अभी बनाना सिखा दूंगा contractee अकाउंट। तो पहले बताओ यहां तक क्लियर है? सात हजार कैसे आया ओल्ड का? ओल्ड का सात हजार ऐसे आया कि प्लांट हमारा पुराना सात हजार था, तो ये वाला सात हजार हमारा ओल्ड का आ गया सब। सर ये वाला ओल्ड था, ओल्ड था, ओल्ड था, ओल्ड था, ओल्ड था, ओल्ड आया है। स्नेहा का कहना है सर एकदम क्लियर है। अब contractee अकाउंट बनाना सीख ले। अब contractee account, contractee account, contractee कौन होता है? मेरे कहानी के अंदर आ जाओ। सर contractee कौन है? सर contractee कौन है मेरे कहानी में? सर contractee ये है मालिक, और यहां पे सिर्फ बनाएगा अकाउंट कॉन्ट्रैक्टर कि कितने पैसे मिले। कॉन्ट्रैक्टर अकाउंट बनाएगा point of view contractee account, यानी ये सिर्फ जितना जितना पैसा आएगा उस पैसे को लिखता जाएगा, जितना जितना पैसा आएगा उस पैसे को लिखेगा और लास्ट में सारे पैसे मिल जाएंगे, contractee अकाउंट खत्म हो जाएगा। यानी मैं एक रफली आइडिया दूं, जैसे जैसे कॉन्ट्रैक्टर को पैसा मिलेगा ये क्या कहेगा? ये कहेगा भैया कैश मिल गया, यही बोलेगा। और किससे मिला? contractee से मिला। एक एंट्री डन। दूसरी बार पैसा मिलेगा क्या कहेगा? सर कैश मिल गया, किससे मिला? contractee से मिला, यही कहेगा। अब contractee का लेजर बनाओ, कैसे बनाओगे लेजर? साहब बहुत सिंपल है, हम जाएंगे कैश तो बना नहीं रहे, contractee में जाएंगे बाय कैश, कितने रुपए जो भी मिला, मान लेते पांच लाख मिला, बस सर सिंपल पांच लाख, पांच लाख टू बैलेंस सीडी, कितने? पांच लाख, बाय बैलेंस बीडी कितने? पांच लाख। फिर से जाओगे contractee में बाय कैश, बाय कैश लिखा और ये हमारा अकाउंट बन के तैयार। रफली मैंने एक आइडिया दिया कि बनता कैसे है। तो एक लेजर पोस्टिंग है एक तरीके का जो हमें करना होगा, और ये दोनों साइड हमारा बराबर भी हो जाता है, सीडी भी नहीं लिखेंगे, कैश लिख के भी मैच कर देते हैं। अब चलिए मैं एक फाइनल अकाउंट आपको बना के दिखा देता हूं, contractee अकाउंट। सर छह पैंसठ छह सौ होगा सर कैलकुलेशन में दो हज़ार ग्यारह में डब्ल्यू आई पी, क्या बात कर रहे हैं बच्चे, दो हज़ार ग्यारह में ये ऐड करा है मैंने, लेस नहीं किया, ऐड किया है।
रौनक गोयल का कहना है सर ये छः बारह आएगा कैलकुलेशन, देख लेते हैं एक बार, कहीं मैंने गड़बड़ तो नहीं कर दिया। हम्म, सही कह रहे हैं भैया, ये लेस होगा, यहाँ मैंने गलती से ऐड कर दिया है और मैंने शायद ऐड बोल भी दिया, तो ये लेस होगा, ये लेस होगा। सेवन फिफ्टी एट बानवे चार सौ, ये जो प्रॉफिट है ये दोनों जाके लेस होना था इससे, चलो इसको हटा देते हैं। तो six six five six double zero, और बच्चों ने कहा सर प्रॉफिट आएगा, चलो दस लाख बारह हजार। मैंने बस एक गलती कर दी कि यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया। अब लेस क्यों होगा, क्योंकि इस साल का टोटल एक्चुअल सेल्स पता है क्या है, ये था जिसमें से इतना बैड डेट्स था, तो एक्चुअल सेल्स यहाँ पे लिखना था, वही गड़बड़ी हो गया। मैंने टोटल और भी बैड डेट्स को और ऐड ऑन कर दिया, मैंने वहां पे ऐड ऑन कर दिया और बैड डेट्स को। टू सरप्लस आया एक बत्तीस। सर अब इस पे फॉर्मूला लगा दो, सरप्लस पे क्या फॉर्मूला लगाओगे जब 75 से ऊपर 90% से ऊपर हो, तो सर रूल लगेगा सरप्लस इनटू में cash receive divided by work certified या contract price. तो सरप्लस कितना आया सर, एक लाख बत्तीस हजार, कैश रिसीव दस लाख, वर्क सर्टिफाइड भी दस लाख, तो हमारा एक बत्तीस आ गया। यानी यही क्या बन गया सर, सीपीएल बन गया। यही क्या बन गया सर, सीपीएल बन गया। यही क्या बन गया, सीपीएल। फटाफट से एक बार देखिए।
सर डब्ल्यू I P दोबारा समझा दो। डब्ल्यू I P की बात कर रहे हैं, देखो डब्ल्यू I P में क्या था, ये वाला तो समझ में आ गया हर बच्चे को। अब ये वाला डब्ल्यू I P मैंने डायरेक्ट उतार के यहाँ लिख दिया, जबकि इस साल में क्या कहना था, इस साल में कहना था सर 758 हमारा डेटर यानी सेल्स है, जिसमें से ये वाला सेल्स बैड डेट्स हो जाएगा। इस साल का एक्चुअल सेल्स जो है 92400, तो इसको माइनस करके तभी तो एक्चुअल सेल्स होगा, तो इसको माइनस करके यहाँ टोटल दिखाना होता है। तो जो मैंने पिछली बार प्लस किया था बस उसको मैंने माइनस कर देना, वो प्लस गलती से हो गया मेरे से, कॉन्सेप्ट मेरे दिमाग से फिसल गया, वो चीजें यहाँ पे होना था। अब सर और क्या कराओगे सर, एक contractee account बना के दिखा देते हैं, बना दे contractee. सर ये तो बड़ा सिंपल बताया है, ये तो है ही सिंपल। ओके सर। सर सबसे पहले आपको पहले साल में कैश मिला, तो बाय आप क्या लिखोगे, कैश। कितना मिला था सर कैश, 6 लाख, खत्म, 6 लाख, 6 लाख, टू बैलेंस कितने, 6 लाख, बाय साइड में आ जाएगा बैलेंस कितने, 6 लाख। अब सेकंड ईयर में क्या आपको कितना मिलेगा, तो सेकंड ईयर में फिर से कैश मिला होगा, क्योंकि 10 में से अगर 6 मिल गया तो कितना मिला, 4 लाख। टोटल 10 लाख और 10 लाख यहां सिर्फ contract account 10 लाख, क्वेश्चन खत्म। ये इस तरीके से मैच हो जाता है हमारा। क्लियर है? चलिए अब देखिए कुछ क्वेश्चंस और भी हैं, जैसे ही आप मैंने होमवर्क में तो दिए हैं, बाकी मैं आप सभी बच्चों को ये कहना चाहूँगा अगली क्लास में मैं न्यू एक बार पूछ के और अगली क्लास में मैं न्यू चैप्टर स्टार्ट कर दूंगा। और जितने भी ये क्वेश्चंस हैं मेरे ख्याल इसके भी आंसर डल चुके हैं, शायद मैंने दोबारा डाल दिए हों, तो एक बार आप जरूर इसको देख लीजिएगा सारे क्वेश्चंस को। अगर कोई क्वेश्चंस बोलते हो सर ये तो आ ही नहीं रहा, तो मैं आपके लिए अवेलेबल हूँ, मैं ये सारे क्वेश्चंस आपको जो भी डाउट में होगा वो मैं करके दिखा दूंगा, ये आपकी जिम्मेदारी बनती है। अगली क्लास के अंदर मैं न्यू चैप्टर प्रोसेस कराऊंगा और वो बिल्कुल शुरू से होगा प्रोसेस अकाउंट।